Hello friends, this is Monica. आज हम लोग करेंगे क्लास सेवन का मॉड्यूल फोर का चैप्टर टू। एक्चुअली काफ़ी लोगों ने मुझे बोला था कि उनके एग्जाम हैं और उनके एग्जाम में ये चैप्टर आ रहा है। तो class seventh module four chapter number two, जिसका नाम है वेम गेहोर दास Fahrrad। तो बेसिकली इस चैप्टर का मतलब है कि ये साइकिल किसको बिलोंग करती है। इस वर्ब का मतलब होता है टू बिलोंग और Fahrrad का मतलब होता है साइकिल, राइट। तो सबसे पहले हम बात करेंगे गेहोरन वर्ब की। तो ये जो गेहोरन वर्ब है, ये गेहोरन वर्ब, ये वर्ब है। तो अगर देखो टेक्निकली इसकी कॉन्जुगेशन होनी चाहिए। गेहोरन का मतलब होता है टू बिलोंग। अब ये वो वाला बिलोंग नहीं है जैसे मैं दिल्ली से बिलोंग करती हूँ, मैं चेन्नई से बिलोंग करती हूँ, ये वो वो वाला बिलोंग नहीं है। ये कोई चीज़ मुझको बिलोंग करती है। तो फॉर एग्जाम्पल पहले तो मैं इसकी कॉन्जुगेशन की बात करूंगी। तो अगर मैं ये लूँगी, सपोज मान लो मुझे इसकी कॉन्जुगेशन करनी होती तो वो कुछ इस तरह से होती, इश गेहोर, राइट, दू गेहोस्ट, कुछ इस तरह से होती मान लो। इस तरह मैं लिख रही हूँ, इसका कोई यूज नहीं है। गेहोट, गेहोरन एंड गेहोट, राइट। लेकिन अब मैं आपको क्या समझाना चाहती हूँ कि मैं किसी चीज को बिलोंग नहीं करती, कोई चीज मुझको बिलोंग करती है, राइट। जैसे अगर मैं बोलूंगी ये एक पेन, ये घर है, तो मैं ये बोलूंगी ये घर मुझको बिलोंग करता है। बेसिकली मैं ये बोल रही हूँ कि मेरा घर है, राइट। तो ये पेन है, तो मैं कह रही हूँ ये पेन मुझको बिलोंग करता है, तो मैं इसको ये बोल सकती हूँ ये मेरा पेन है। तो कोई चीज हमको बिलोंग करती है, कोई पर्सन बिलोंग नहीं करता। यानी कि हमारी कॉन्जुगेशन ये वाली यूज नहीं होगी, ये वाली यूज नहीं होगी, सिर्फ ये यूज होगी ए एस डी एस वाली, क्योंकि जो चीजें होती हैं वो देयर दी दास में होती हैं। यानी कि कोई देयर दी दास वाली चीजें या ए, मतलब वो ए एस डी एस ही कहलाएंगी, उनकी कॉन्जुगेशन वही होती है। तो सिर्फ ये बिलोंग ये करेगा, इसकी कॉन्जुगेशन नहीं करेगी, इसकी नहीं करेगी। कोई प्लूराल में चीज है तो ये करेगी, ईयर की नहीं करेगी, राइट। तो जो कॉन्जुगेशन हमारी यूज होने वाली है वो सिर्फ गेहोरन यूज होने वाली है और गेहोट यूज होने वाली है। और इस वर्ब का मतलब है टू बिलोंग, राइट। अब आप पूछेंगे कि गेहोरन कहाँ यूज होगी और गेहोट। तो कोई चीज अगर प्लूराल है, फॉर एग्जाम्पल अगर मैंने शूज की बात करी तो शूज तो प्लूराल होते हैं ना, एक से ज्यादा होते हैं, तो मैं बोलूंगी गेहोरन कि शूज बिलोंग करते हैं मुझको, गेहोरन। और कोई चीज, कोई सिंगुलर चीज है लाइक पेन, तो मैं बोलूंगी गेहोट, राइट। सिंगुलर चीज के लिए गेहोट आएगा, प्लूराल चीज के लिए गेहोरन आएगा, राइट। तो अब जैसे फॉर एग्जाम्पल मुझे बोलना है कि ये जो पेन है, यानी कि जब गेहोरन के साथ सेंटेंस बनेगा तो सब्जेक्ट वर्ब एंड ऑब्जेक्ट, तो जो सब्जेक्ट होगा ना वो हमेशा कोई चीज होगी, क्योंकि कोई चीज बिलोंग करती है। और यहाँ कोई पर्सन होगा और यहाँ गेहोरन वर्ब होगी। तो अगर मेरे को बोलना है थिंग में क्या आ जाएगा, जैसे मुझे बोलना है कि ये पेन टीना को बिलोंग करता है, तो पेन को हम बोलते हैं देर कूली, तो देर कूली गेहोट टीना, तो इसका मतलब है ये पेन टीना को बिलोंग करता है, बेसिकली ये टीना का पेन है। तो ये इजी तरीका है, हमने सीधा एक वर्ब लगा दी गेहोरन टू बिलोंग, पहले वो चीज़ बोल दी, क्या चीज़ बिलोंग करती है, मतलब क्या कोई थिंग आएगी, क्या बिलोंग करता है किसको, राइट। और ये जो वर्ब है ना, ये डाटी वर्ब है, वो क्या होता है वो अभी हम आगे सीखेंगे, राइट। तो अब जैसे देर क्यूली गेहोट टीना, मान लो आप कूली नहीं है, हम बात करते हैं शूज़ की बात करते हैं, तो जो शूज़ हैं वो प्लूराल है, दी शू तो यहाँ गेहोरन आ जाएगी, यानी कि इस पे डिपेंड करेगी ये वर्ब, तो यहाँ गेहोरन आ जाएगा क्योंकि ये प्लूराल है। दी शू गेहोरन टीना, जो शूज हैं वो टीना को बिलोंग करते हैं, यानी कि यहाँ पर अगर सिंगुलर होगा तो गेहोट आएगा, यहाँ प्लूराल होगा तो गेहोरन आएगा, राइट। गेहोरन समझ में आ गया टू बिलोंग। तो अगर मुझे बोलना है ये साइकिल किसको बिलोंग करती है, अब जैसे वेम क्वेश्चन था हमारा, वेम गेहोट दास फाराड, जो हमारे चैप्टर का नाम है, तो अब आपको समझ में आ गया होगा वेम मतलब होता है किसको, किसको बिलोंग करती है, यानी कि हमें कोई नाम बताना है। वेम गेहोट दास फाराड, ये साइकिल किसको बिलोंग करती है, तो आप आंसर में क्या बोलोगे, दास फाराड गेहोट टीना, ये टीना को बिलोंग करती है, राइट। दास फाराड गेहोट टीना, यानी कि नाम बताना है आपको किसको बिलोंग करती है, मतलब ये किसकी है, दास फाराड गेहोट टीना। तो ये इस तरह से हो गया, यानी कि सिंगुलर के लिए गेहोट आएगा और प्लूरल के लिए गेहोरन आएगा। जैसे कि इसमें दो एग्जाम्पल दिए मैं, दास फाराड गेहोट ब्रिगेट एंड दूसरा दी इनलिट्स स्काट्स गेहोरन स्टेफान, क्योंकि स्केटिंग है ना, स्केट तो आप दो यूज करते हैं हम, तो दो प्लूराल हैं इसलिए गेहोरन आया, राइट। अब आपको क्लियर हो गया। अब हम मैच द फॉलोइंग कर सकते हैं। तो अगर इसका क्वेश्चन आता है, जैसे एक तो सीधा आ गया वेम गेहोट दास फाराड, मान लो अगर मुझे पूछना है क्या ये टीना को बिलोंग करता है, तो आप सीधा वर्ब पहले पहली पोजीशन पे ले लो, गेहोरन दी इनलिस कार्ड्स, अगर कोई चीज प्लूराल है तो स्टेफान, आपने बोल दिया या जी गेहोरन स्टेफान। अब ये जी क्यों यूज किया मैंने, हाँ ये स्टेफान को बिलोंग करते हैं। जी मैंने इसलिए यूज किया जो दी इनलिस्ट कार्ट है, अब कोई ये प्लूराल है ना तो उसके लिए जी लगेगा, यानी कि जो प्रोनोमन होता है। अगर मैं प्रोनोमन की बात करूं फॉर एग्जाम्पल कोई चीज देयर वाली है तो उसके लिए एयर लगता है, कोई चीज दी वाली है तो एस लगता है, को, को, तो जी लगता है, कोई चीज दास वाली है तो एस लगता है, और कोई चीज दी प्लूराल वाली है तो भी जी लगेगा। मतलब उसकी जगह जैसे हम अगर मान लो यहाँ पर स्टेफान होता तब भी हम एयर लगाते ना, तो अगर देयर वाली चीज़ है तब भी एयर लगेगा, अगर टीना होती तो हम जी लगाते ना। तो ऐसे ही कोई दी प्लूराल वाली चीज़ है तो हम जी लगाएंगे, इसलिए हमने लगाया या जी गेहोरन स्टेफान। क्यों लगाया? क्योंकि इनलिस्ट कार्ड्स की बात हो रही है। अगर कोई सिंगुलर, क्या ये साइकिल टीना को बिलोंग करती है, तो हम क्या बोलेंगे, अगर या नाइन फ्रागन बनाए तो पहले वर्ब आके गेहोट दास फाराड टीना, तो आप क्या बोलेंगे, हाँ या, अब यहाँ बताओ क्या प्रोनोमन आएगा, दास फाराड की, देखो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, या दास फाराड गेहोट टीना, बट ये काफी रिपीटेटिव लग रहा है ना भाई, आपने फाराड बोला, फाराड एक आंसर में बोल दिया, तो आप क्या कर सकते हो, दास फाराड की जगह आप एस भी यूज कर सकते हो, क्योंकि मैंने अभी आपको बताया दास की जगह प्रोनोमन क्या आ सकता है, एस आ सकता है, सी, है ना। तो यहाँ पर आप क्या यूज कर सकते हो, या एस गेहोट टीना, राइट। तो ये आपका ये हो गया गेहोट दास फाराड टीना या दास फाराड गेहोट टीना या एस गेहोट टीना, आप ऐसे भी बोल सकते हो। अब बात करते हैं कि आ, हम इसको और दूसरे तरीके से कैसे बोल सकते हैं। अब आपको बोलना है माइन हैंडी। माइन हैंडी का मतलब हो गया मेरा फोन। अब मैं इसको ऐसे भी बोल सकती हूँ दस हैंडी गेहोट मियर, अगर मुझे गेहोट यूज करना है तो दस हैंडी गेहोट मियर, क्योंकि ये मुझको बिलोंग। अभी तक हम क्या कर रहे थे, दास हैंडी गेहोट टीना, हम सीधा नाम यूज कर रहे थे, राइट। यहाँ पर हम सीधा नाम यूज कर रहे थे, अब मैंने नाम यूज नहीं किया, मैंने मियर बोल दिया। तो मियर क्या है, ये डाटी फॉर्म है। तो ये अभी आगे आपको जाके सीखोगे, अभी सब सिर्फ आप ये समझ लो ये इसका मतलब है मी, कि ये मुझको बिलोंग करता है, दास हैंडी गेहोट मियर। और अगर ये तुमको बिलोंग करता है, ये क्योंकि डाटिव वर्ब है इसलिए यहाँ पर डाटिव वाला मी आया है, वो मियर होता है। तो अगर मुझे बोलना है ये तुमको बिलोंग करता है, यानी कि मेरे को बोलना है ये तुम्हारा फोन है, दाइन हैंडी, तो मैं इसको ये भी बोल सकती हूँ दास हैंडी गेहोट डियर।
तो डियर का मतलब हो गया यू, तुमको बिलोंग करता है, लेकिन ये डाटिव वाला यू है क्योंकि ये वर्ब डाटिव है। तो ये तुमको, जैसे मैं बोल रही हूँ Hindi में मुझको, तुमको, तो ये मुझको को बोलते हैं मी और तुमको को बोलते हैं डियर। तो माइन हैंडी की जगह आप ये भी बोल सकते हो दस हैंडी गेहोट मियर। और अगर मुझे बोलना है ये तुमको बिलोंग करता है तो मैं ये भी बोल सकती हूँ दस हैंडी गेहोट डियर, राइट। ये इस तरह से होगा। अब हम बात करते हैं फॉर एग्जाम्पल, अब इसके अंदर जो है सबसे इंपॉर्टेंट है वो है पोजेसिव प्रोनोमन। पोजेसिव प्रोनोमन, तो पोजेसिव प्रोनोमन क्या होते हैं? जैसे अगर मैं इंग्लिश में बात करूं, अभी जो मैं बताऊंगी वो नॉमिनेटिव बताऊंगी। तो इंग्लिश में क्या होता है, इंग्लिश में होता है मान लो जैसे इंग्लिश में my, your, his, her, right. अब पोजेसिव और पर्सनल प्रोनोमन में ये डिफरेंस होता है। पोजेसिव प्रोनोमन पोजेसिव होता है नाउन के लिए, उसको नाउन के साथ होना पड़ता है। लाइक मैं कभी भी सेंटेंस ये नहीं बना सकती दिस इज माई, मुझे एक नाउन की जरूरत पड़ेगी, क्या क्या मेरा है, दिस इज माई पेन, ये बोल सकती हूँ दिस इज माई पेन, ये मेरा पेन है। दिस इज योर हाउस, ये तुम्हारा घर है, राइट right? तो मुझे यहाँ पर एक नाउन की जरूरत पड़ेगी, मतलब ये माय, योर, हिज, इनके साथ हमेशा एक नाउन आएगा, ये अकेले नहीं आएंगे। पर्सनल क्या होते हैं, वो नाउन की जगह आते हैं, लाइक ही, ही वो राहुल की जगह आया है, टीना की जगह शी आएगा। तो जो नाउन की जगह आते हैं उनको पर्सनल प्रोनोमन बोलते हैं। पोजेसिव उनको बोलते हैं जो नाउन के साथ आते हैं, क्योंकि दे आर वेरी पोजेसिव और नाउन। पोजेसिव क्या मतलब कि वो उसको लाइक करते हैं या साथ में रहते हैं। तो माई, राइट, तो माई के साथ नाउन आ जाएगा, तो माई पेन, योर पेन। तो अब इसको जर्मन में क्या बोलते हैं वो सीखेंगे हम। तो जैसे पहले तो मैं पर्सनल प्रोनोमन की टेबल बना दूं, लाइक पर्सनल प्रोनोमन क्या होता है, में इश होता है, दू होता है, एयर होता है, जी होता है, एस होता है, ये स्मॉल वाला जी है, जी कैपिटल हो गया, वियर हो गया, ईयर हो गया, ये हो गया, राइट। और जी कैपिटल मैंने एक ही बार काउंट कर लिया। तो ये तो हमारी पर्सनल हो गई। इश मतलब मैं, दू मतलब तुम, एयर मतलब ही, जी मतलब शी, एस मतलब इट एंड जी कैपिटल मतलब आप, वियर मतलब वी, ईयर मतलब यू ऑल। तो अगर मुझे बोलना है तो इसका मैं, मेरे को अगर बोलना है कि मेरा पेन, तो मैं बोलूँगी माइन उली। मतलब अगर मेरा नाउन मैस्कुलिन होगा या न्यूट्रल होगा तो हमेशा माइन आएगा, और अगर फेमिनिन होगा या प्लूराल होगा तो माइना आएगा, लाइक माइना टाशा। मतलब सिर्फ कुछ नहीं हुआ, ई एंडिंग आ गई अगर मेरा नाउन फीमेल या प्लूराल है, राइट। माइन हो गया मेरा, फिर आ गया दाइन, फिर हो गया जाइन, फिर हो गया ईयर, यहाँ पर हो जाएगा जाइन, फिर ईयर में आई कैपिटल, फिर उनजेयर एंड देन ऑयर, ईयर, राइट। तो ये मैं बोल सकती हूँ दाइन कुली, माइन कुली, जाइन कुली, और कोई न्यूट्रल है तो भी यही सब आएगा। और इधर अगर प्लूराल होगा तो हम क्या बोलेंगे, दाइना, दाइना टाशा, जाइना, सिर्फ ई एंडिंग लग गई, ईयर, जाइना, ईयर में अगेन आई कैपिटल है तो आई, ईयर टाशा, उनजेयर। और ये एक्सेप्शन है, इसको मैं अलग लिख देती हूँ अलग पेन से। यहाँ पर देखो टेक्निकली ये होना चाहिए था, है ना, बट ये नहीं होता, यहाँ पर ये वाला ई हट जाता है, ऑयर टाशा, इसमें ये हो जाता है, ये ई हट जाता है। तो बेसिकली इसकी स्पेलिंग क्या हो गई, ऑयर टाशा। अब इनके मतलब क्या होते हैं, मतलब होता है my pen, your, his, her, its, your, formal वाला आपका, अगर मैं वो बोलूँ तो Hindi में ही हो गया आपका, देन हमारा आर, एंड तुम लोगों का your. So my pen, your pen, his pen, यहाँ पर ये पेन आएगा। तो अब माइनर बोलो या इन सब के मतलब सेम है, तो माइन, माइनर, बस ई एंडिंग। सबसे पहले जब आप ये सेंटेंस बनाएंगे ना, सबसे पहले ये चीज़ नोटिस करनी है, ये चीज़ नोटिस करनी है कि आप इसको यू अब बोलना क्या चाह रहे हैं। अगर आप बोलना चाहते हैं कि ये मेरा पेन है, दिस इज माई पेन, ठीक है, तो सबसे पहले आप ये लिख लीजिए कि क्या है ये। दिस मतलब दास, इस्त मतलब इस्त, माई मतलब माइन और कूली मतलब कूली। अब, अब मैंने बोला, अब देखो कूली क्या है, कूली मैस्कुलिन है, फेमिनिन है, न्यूट्रल है। भाई कूली मैस्कुलिन है तो यहाँ कुछ नहीं आएगा। बाद में आप चेक करो। अब जैसे मुझे बोलना है दिस इज हिज बैग। तो दिस हो गया दास, इस जाइन, टाशा। अब टाशा को चेक करो कि टाशा क्या है, मेल है, फीमेल है, न्यूट्रल है, क्या है? भाई टाशा फीमेल है, फीमेल है तो यहाँ ई एंडिंग एक्स्ट्रा आ जाएगी। मतलब ये एंडिंग आप बाद में लगाना, आप इससे कंफ्यूज मत हो जाना, अरे बैग तो फीमेल है तो यहाँ तो ईयर आएगा। नो, हमें हिज पता है ना, हमने हिज सीखा है ना, हिज को क्या कहते हैं, हिज को कहते हैं हम जाइन। तो अब जाइन में ई लगेगा या नहीं लगेगा ये हमारे नाउन पे डिपेंड करेगा। अगर नाउन फीमेल, फेमिनिन या प्लूरल है तो ई एंडिंग आएगी, एल्स नहीं आएगी, राइट। तो ई एंडिंग आएगी, अदरवाइज नहीं आएगी। ये हमारा इस तरह से होगा। तो अगर ये आपको टेबल क्लियर हो गई, यानी कि अगर मुझे बोलना है कि मेरा पेन, तो मैं बोलूँगी माइन, दाइन, जाइन, ईयर, इस तरह, इस तरह से। अगर फी वो वाला है तो माइनर, दाइनर, जाइनर, ईयर, सिर्फ आपको मतलब पता होना चाहिए आप बोलना क्या चाह रहे हो, राइट, और किसके सामने क्या टेबल आती है। अब आप कंफ्यूज हो जाओगे कि ईयर का मतलब तो यू ऑल भी होता है, एक ईयर होता है यू ऑल वाला, एक हो गया ईयर कूली। तो हमें कैसे पता चलेगा हम कौन से की बात कर रहे हैं? जो ये यू ऑल वाला है इसके साथ वर्ब आएगी पहले, मतलब इसके साथ आएगा ईयर कॉम्प्ट, मतलब वर्ब आएगी, सब्जेक्ट देन वर्ब। इसके साथ ये नाउन आ रहा है साथ में, जैसे मुझे, मैंने बोला ईयर कूली इज शोन, तुम लोगों का या आपका पेन बहुत ब्यूटीफुल है, इज शोन। ईयर कूली का मतलब आपका पेन, तो ये नाउन साथ में है तो वर्ब आएगी, यहाँ पर नहीं है, यहाँ पर सीधा वर्ब आ रही है। जो सब्जेक्ट है इसमें पहले पोजेसिव प्रोनोमन है, देन नाउन है एंड देन वर्ब है, तो ये साथ में है। अगर साथ में है नाउन वाला, जो नाउन के साथ है वो पोजेसिव है, जो नाउन के बिना है वो पर्सनल है। तो ये यू ऑल वाला है और ये योर है, your pen is beautiful, right. तो इससे हमें पता चल जाएगा। तो ये आपको क्लियर हो गया, राइट। अब मुझे बोलना है his bag is beautiful, suppose मुझे बोलना है हिज बैग इज ब्यूटीफुल, तो हिज क्या होता है, जाइन, बैग क्या होता है, टाशा। अब टाशा क्या होता है, मेल या फीमेल, फीमेल, तो यहाँ ये आ जाएगा जाइन है टाशा इज शोन, राइट। अगर मुझे बोलना है हर बैग इज ब्यूटीफुल, अब हर को क्या बोलते हैं हम, हर को क्या बोलते हैं बताओ, तो हम हर को बोलते हैं ईयर, ईयर बोलते हैं। वो टेबल याद होनी चाहिए कि इश का माइन होता है, दू का जाइन, एयर का इश का माइन, दू का डाइन, एयर का जाइन और जी का ईयर, तो ईयर हो गया हर, और टाशा हो गया, बैग को टाशा बोलते हैं। अब ये क्या है, मेल या फीमेल? फीमेल, तो ईयर हो जाएगा, ईयर टाशा इज शोन, राइट। तो ये टेबल याद होनी चाहिए हमारी, हमें। तो क्या टेबल है? इश का माइन, दू का दाइन, एयर का जाइन, जी का ईयर होता है, राइट। इश का माइन, दू का दाइन, एयर का जाइन, जी का ईयर, एस का भी जाइन होता है, जी का ईयर, एस कैपिटल। देखो जी वाले याद करने की जरूरत नहीं है, जितने भी जी वाले हैं वो सारे आई कैपिटल होता है। यस, एक हमारा ये देयर वाला रह गया, जी स्मॉल, तो ये भी ईयर होगा, लेकिन इसका मतलब हो गया देयर कूली, राइट, उनका पेन, और यहाँ पर ई एंडिंग एक्स्ट्रा आ जाएगी, तो देयर, तब भी हमारा यही आएगा, ये दे वाले का, तो क्या बोलेंगे हम, ihre Tasche is schon, right. तो आप ये कर लेंगे। सबसे पहले आपको नाउन चेक करना, नाउन आपका मैस्कुलिन है फेमिनिन है। अब फॉर एग्जाम्पल मैंने बोला वो इस, अब इसके अंदर यही टेबल के अंदर अगर आकुजाटिव आता है, आकुजाटिव की टेबल कैसे होगी? कुछ नहीं होगा, सिर्फ आपके मैस्कुलिन में जो मैस्कुलिन वाला है उसमें क्या हो जाएगा, माइनन हो जाएगा, ई एन लग जाएगा, माइनन, डाइनन, जाइनन, ईयरन, राइट, आई कैपिटल वाला ईयरन, उनजेयरन, बस ई एन लग गया, ऑयरन और ईयरन, राइट। तो बस जैसे माइनन कूली वो सारा सेम आएगा, न्यूट्रल में हो जाएगा माइन कूली, और फेमिनिन और प्लूराल में हो जाएगा माइनर कूली, नहीं सॉरी कूली नहीं आएगा क्योंकि कूली नहीं होता, माइन बुक, यहाँ हो सकता है माइनर कूलीज अगर मैं प्लूराल की बात करूंगी तो, फीमेल वाला मैंने नहीं लिया। तो माइनन कूली आकुजाटिव में मैस्कुलिन में हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल अब आपको इसको समझ में नहीं आया होगा कि मैंने किया क्या है, तो ये तो माइनन डाइनन पूरा टेबल और न्यूट्रल का तो बिल्कुल सेम ऊपर जैसा बनेगा नॉमिनेटिव जैसा, तो मैं इसको लिख नहीं रही हूँ दोबारा, और ये माइनर हो जाएगा, बस यहाँ ई एंडिंग एक्स्ट्रा लग जाएगी, राइट। तो अब क्या हुआ है, अब फॉर एग्जाम्पल मैंने बोला वो, वो इस्ट डाइन, वो इस्ट माइन कूली, राइट, वो इस्ट माइन कूली, तो आपने बोला ich finde meinen Kuli nicht, अब जब हम सेंटेंस बना रहे हैं, इस सेंटेंस में जो ऊपर मैं सेंटेंस बना रही थी वो नॉमिनेटिव सेंटेंस है। इस सेंटेंस में कूली कहाँ है? कूली हमारा ऑब्जेक्ट में है। ऑब्जेक्ट में है तो यानी कि आकुजाटिव केस लगेगा, यानी कि आप माइन नहीं लगेगा, माइनन लगेगा। पहले सेंटेंस में जो ये कूली है ये सब्जेक्ट है, तो ये नॉमिनेटिव लगा हुआ है। यहाँ पर इश फिंडा माइनन कूली निश्ट, क्योंकि ये तो सब्जेक्ट हो गया, ये वर्ब हो गया और ये ऑब्जेक्ट में है। अगर ऑब्जेक्ट में हमारा नाउन होता है और वो मैस्कुलिन हो तो माइनन लगता है। जैसे हम अगर नॉर्मल बात करें तो आइनन लगेगा ना, तो इश फिंडा माइनन कूली निश्ट, इश फिंडर दाइन, दू फिंडस दाइनन कूली निश्ट, तुम्हें तुम्हारा पेन नहीं मिल रहा है, दू फिंडस दाइनन कूली निश्ट, राइट, दू फिंडस दाइनन कूली निश्ट। इस तरह से आप ये कर सकते हैं, राइट। अब जब भी आप देखो आकुजाटिव सेंटेंस बनाएंगे, आकुजाटिव सेंटेंस कैसे बनेगा, जैसे मैंने बोला दास इज माइन कूली, ठीक है, ये नॉमिनेटिव सेंटेंस है, राइट, क्योंकि इसमें किसी और की बात नहीं हो रही है, यही जो दास है यही तो कूली को बिलोंग कर रहा है, आई मीन ये डिनोट कर रहा है, तो this is a nominative Satz. जहां पर सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट इक्वल होता है वो नॉमिनेटिव ज़ाट्स होता है, नॉमिनेटिव सेंटेंस होता है। अब अगर मैं बोल रही हूँ इस जूख, अब I am searching, ठीक है, जूख, जूखन का मतलब होता है टू सर्च, तो इश तो सब्जेक्ट हो गया, जूखा ऑब्जेक्ट वर्ब हो गई। अब यहाँ पर कोई ऑब्जेक्ट आएगा, तो अब जो भी ऑब्जेक्ट आएगा वो हमेशा आकुजाटिव होगा। तो इस जूखा माइनन कूली, यहाँ पर माइनन आएगा। हाँ, अगर मैं न्यूट्रल वाली चीज बोल रही होती तो मैं बोलती माइन बुक, या कोई मैं फीमेल वाली चीज बोल रही हूँ तो माइनर टाशा, इस जूखा माइनर टाशा, राइट। इस तरह से आप ये कर सकते हो। तो इस चैप्टर में बेसिकली यही है। तो जितने भी नाउन्स हैं एक तो वो याद कर लो, एंड ये पोजेसिव प्रोनोमन कैसे यूज करना है ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ। तो अगर मैं बोल रही हूँ इस जूखा माइनन टेनिस लेकर, मतलब मैं अपना अप, अपना टेनिस रैकेट ढूंढ रही हूँ। वो इस माइन टेनिस लेकर कहाँ पर है मेरा, वो का मतलब होता है वेयर। अगर मैं कुछ बोल रही हूँ वो इस माइन माइनन माइन पुल ओवर, वो इस माइन पुल ओवर, कहाँ पर है मेरा पुल ओवर, वो का मतलब होता है वेयर। तो आप आंसर में बोल सकते हो इश फिंड माइनन पुल ओवर नेस्ट, क्योंकि पुल ओवर भी देयर होता है, राइट। इश फिंडा माइनन पुल ओवर नेस्ट। इस तरह से आप ये कर सकते हो और जितने नाउन हैं आप उनको याद कर लीजिए।
चलिए अब हम email राइटिंग करते हैं। email राइटिंग कैसे करना होगा? तो इस चैप्टर के अंदर ये दिया हुआ है कि आ, एक बेन की साइकिल है वो बहुत अच्छी लगी आपको और आपके बारे में पूछा जा रहा है कि आपको बेन की साइकिल कैसी लगी, आपको साइकिल चलाना आता ही नहीं आता, आप आपको आपके पास कोई साइकिल है या नहीं है, या आप स्कूल कैसे जाते हैं। तो अगर आप बेन को लेटर लिख रहे हैं सबसे पहले लीबर बेन, राइट, देन आप क्या बोलेंगे, हेलो वी गेट्स, कैसे हो आप, कैसे हो तुम। तो फिर wie findest du das Fahrrad von Ben, आपको साइकिल कैसी लगी। Ich finde, आप सीधा बोल सकते हो dein Fahrrad schön, मुझे तुम्हारी साइकिल बहुत अच्छी लगी, ब्यूटीफुल लगी, ठीक है। Kannst du Rad fahren या ich kann Rad fahren, मैं साइकिल चला सकती हूँ। फिर क्वेश्चन पूछा जाता है möchtest du gerne ein Fahrrad और hast du schon ein, या ich möchte ein neu, neues Fahrrad kaufen, हाँ मैं एक नई साइकिल खरीदना चाहती हूँ या चाहता हूँ, जो भी है आप बोल सकते हो। अब पूछा गया है wie fährst du zur Schule, आप स्कूल कैसे जाते हो, तो आप बोल सकते हो ich fahre mit dem Bus, मैं बस से जाता हूँ, mit dem Bus zur Schule, स्कूल में, राइट। आप सीधा टू द पॉइंट लिख सकते हैं कि मैं स्कूल उससे जाता हूँ, बस से जाता हूँ zur Schule, राइट। Then bis bald, सीधा tschüss, viele Grüße, टीना, आप ऐसे बोल सकते हैं, राइट। तो आप क्या बोलेंगे, Hallo, wie geht's? Ich finde dein Fahrrad schön. Ja, ich kann Rad fahren. Ja, ich möchte ein neues Fahrrad kaufen. Ich fahre mit dem Bus zur Schule. Bis bald, tschüss, viele Grüße. मैंने टू द पॉइंट लिखा है, जो क्वेश्चन उन्होंने पूछा है वही मैंने आंसर कर दिया है, राइट। तो ये इस तरह से आपका ये सेकंड चैप्टर है। इसके अंदर और जो क्वेश्चंस आएंगे वो डाइन माइन यही आएंगे। जैसे कुछ एक्सरसाइज है तो आपसे पूछा जाएगा, अगर देखो सबसे आसान तरीका है, फॉर एग्जाम्पल उन्होंने बोला है Peter bringt dash U S B stick, मतलब ये आता है मान लो, तो आपको उसके में क्या भरोगे, यानी कि आपको अब देखो आपको सब्जेक्ट देखना है, पेटर क्या है, पेटर है, पेटर है एयर, और एयर का पोजेसिव क्या होता है, जाइन, ठीक है, जाइन होता है। अब ये आकुजाटिव है या कौन सा सेंटेंस है, ये आकुजाटिव सेंटेंस है, ब्लैंक आपका ऑब्जेक्ट में है ना, और यूएसबी स्टिक देयर होता है तो जाइनन हो जाएगा, राइट। अगर यहाँ पर टीना लिखा होता तो टीना फिंडेट डैश रॉकनिस्ट, उसको उसकी रॉक होता है स्कर्ट, उसको स्कर्ट नहीं मिल रही। अब टीना है, टीना का क्या होता है, ईयर, राइट, हर, ये हिज हो गया बेसिकली और ये हर हो गया, तो टीना फिंडेट ईयर रॉक नेस्ट। अब ईयर के बाद यहाँ ई एन आएगा या नहीं आएगा, ये हमें नॉमिनेटिव है आकुजाटिव है कैसे पता चलेगा। अब देखो ये ऑब्जेक्ट में मिसिंग है ना, ये सब्जेक्ट है, ये वर्ब है, ये ऑब्जेक्ट में मिसिंग है, और ये देयर है, देयर वालों में क्या आता है, ई एन, यहाँ एक्स्ट्रा ई एन आएगा, राइट, ईयर एंड रॉक नेस्ट। तो इस तरह से हमें सब्जेक्ट देखना होगा। अगर इश लिखा होगा तो माइनन आएगा, दू लिखा होगा तो दाइनन लिखा होगा आ, आएगा, राइट। एक और एग्जांपल दे देती हूँ। अगर मैंने इश बोला तो इश फिंडर डैश पुली निस्ट, मुझे मेरी पुली नहीं मिल रही है, तो इश है ना, इश का क्या होता है, माइन, और ये क्या है, आकुजाटिव नॉमिनेटिव, ये सेंटेंस पुल ओवर ऑब्जेक्ट में तो माइनन आ जाएगा क्योंकि पुली मैस्कुलिन है, मैस्कुलिन वाले ई एन हो जाते हैं। हाँ ये न्यूट्रल हो जाता तो न्यूट्रल होता तो सेम आता माइन, राइट। तो हमें इस चीज़ का ध्यान देना है। तो ये इस तरह से ये आपका सेकंड चैप्टर है। आई होप आपको समझ में आया होगा। Thank you very much.